दोस्ता जहिंत इससे पहले कि हम आंसर की के बारे में या फिर जो फौज की जो नोकरी है वो और गुरूबडी की या किसी और की नोकरी के बारे में बात करें हम इससे पहले आपको बता दें कि एक भाई साहब है जो बंगाल से भरती हुए थे ठीक है किसी और अस्टेट के थे उनका जो डॉकुमेंट है वो वेरिफिकेशन के समय जो डॉमिसाइल सर्टिफिकेट है वो यहाँ पे आके SDM आफिस से उसको निरस्त कर दिया ठीक है तो मैं सिर्फ इतना कह रहा हूं कि ऐसे भरजी डोकुमेंट्स जो अभी नए भरती आएंगे जिनको भरती हो गया जो देख लिए और भरती देख लिए परिशान हो गये और इस तरह के मतलब जो आसान तरीके अपनाना चाहरे हैं जो नए लगे हैं उनको बता रहा फरजी कामों के चकर में मत पड़ो थोड़ी सी पढ़ाई करो दुनिया भर का option है फीग है यह मैं मानता हूँ कि जिस state में cut off ज्यादा जाता है उनके साथ मतलब थोड़ा समस्या है लेकिन जिनके पास cut off कम जाता है उस state में उनकी आबादी के हिसाब से उतनी जनसंख है यह मत जौब जो है वो फौज की वो अच्छी नहीं है तो इसके बारे मान बात करेंगे से पहले आपका answer की के बारे में बता दू answer की तो 30 Marx से पहले आएगा नहीं है न तो فाल्तो में time waste मत करो 30 Marx तक अभी मतलब physical जो लोग exam मतलब लिख चुके हैं जिनका री एक्जाम नहीं है वो फिजिकल में तन मन और धन से जुड़ जाई है एकदम से ठीक है दूसरा कोई चोईस नहीं है आपके पास और जिनका री एक्जाम है वो रिव्यू जरूर देखेगा इसका कटोफ पे बहुत सारे वीडियो बना रहे हैं और पूछ रहे हैं कि इसका क्या फरक पड़ेगा तो इसका कोई फरक नहीं पड़ेगा फालतों में इसका टेंसल लेने की ज़रूरत नहीं है ठीक है देखो 16,000 लड़के एक्जाम देंगे ठीक है आप देखे होंगे जो डेटा आया है उसमें 16,000 कुछ हैं एक्जेक्ट अगर फूरू तो 16,000 में से 100-200 होंगे जो सेलेक्शन लेंगे है ना क्योंकि 50-60,000 लड़कों में मतलब केनरेट्स में अगर 26,000 का सेलेक्शन हो होगा तो इसमें कितने लोग होंगे 100-200 है ना तो मेरे कहने का मतलब है परिशान होने वाली कोई बात नहीं है कि फालतू में इतना टेंशन लें कि इससे कट अफ पे कितना फर्क पड़ेगा ठीक है तो फिजीकल में लगे रहो यूटूब के चैनल के बहुत सारे मतलब मध लेकिन हुआ है कि वो कह रहे है तो हुआ होगा ठीक है और अपने CISF ट्राइबर में उनका हुआ था इस वज़े से हम पिछली वीडियो में बात किये थे कि ये अच्छा है कि अपने स्टेट में रहो ठीक है तो कुछ कमेंट कर रहे है कि आप कह रहे हो कि फौज अच्छा युनिफॉर्म मिल जाता ना गुरूब डी में रहते हुए तो सायध हम यहां ना आते ठीक है लेकिन अगर दुबारा जैसे हम जब भरती हुए तो हमको यह नहीं पता था कि जो एप्लिकेशन होता है ना रेजिगनेशन का वो किसको लिखते हैं तो हम अपने आर्टिशी बड़वा में फोन कर दिये थे वहां पे एक सब इंस्पेक्टर थे वो उठाये थे उनको बताये अपने बारे में तो बोले तुम क्यों छोड़ के आना चाहरे हो मत आओ रिजाइन मत दो तुम आओ दो चार दिन रहो घूमो देखो समझो और फिर चले जाना ऐसे करके ठी टीक है लेकिन मैं देखो भी गलत चीज तो नहीं कह सकता हूं मैं लेकिन बहुत सारे लोग हैं जो मेरे को गालियां देते थे पहले ट्रेनिंग शिंटर में मुझे भी बहुत एक दो मेने तक एकदम मन नहीं लगता था क्यों बताहरो जब हैम गये तो वहां पे दो दो करह जो है न जैसे सुबह जब तीन बज़े जब उठोगे अब ये बटा पूरी दुनिया जब साठी तीन बज़े सो रही होती है मतलब दूनिया करते क्विद्धे देस तरफ साहरी जिन्दगी करतें आप इसको एक साल मत लगाएगा कि सरिफ ट्रेनिंग 11 महीने नहीं यह पूरी जिंदगी चलती है जब तक आप सर्विस में रहोगे ठीक है आप इसको मेंटेन कर सकते हो तो फिर वह बहुत बढ़ी है और डिसिप्लीन दूसरा क्या है जो सिविल जॉब है ना सिविल जॉब जॉब की तरह है लेकिन फोस जो है बैल्ट की नोगरी वो अलगी है त्विस तो इसलिए मैं पेड़ा हूं आपके हिसाब से कह रहा हूं कि यह अच्छी है मैं मानता हूँ लेकिन जो बाहर से दिखता है कि रहे हैं यह वेपन लेकर के दुनिया जो एक गाना वस्ते हैं ना मतलब मजाक नहीं कर रहा हूं मैं सिरियसली बता रहा हूं आपको कि हम जब चलते हैं तो दिल दुस्मन के हिलते हैं करके है न तो मेरे खेने का मतलब वो जो आप देखते हैं उसको maintain करने में अंदर से बहुत मुश्किल होता है ठीके वो मैं बता रहा हूँ आपको मैं इसे demotivate नहीं कर रहा हूँ क्योंकि demotivate करने से देश नहीं चलेगा न तो मैं यह कह रहा हूँ कि इसको maintain करने के लिए बहुत महनत बहुत मतलब discipline क्या है सकता होगी ठीके अभी आज इतना ही इस पर बात करेंगे ठीके मेरे हिसाब से आप समझ गए होगे मैं सिर्फ यह कह रहा हूँ कि घर के पास अगर है तो अच्छा है ठीके दूसरे को मौका दो अगर uniform ही चाहिए तो फिर आ इतना बहुत मतलब CB नहीं सेör। मैं बोला मिस्त्री मैं मानूंगा नहीं मैं जाओंगा ही ठीक है उन्होंने कहा कि डिसिप्लीन मैंटेन रखना सीनियर से बहस मत करना किसी से जगड़ा मत करना बदमासि नहीं करना ठीक है तो यह जो चीज है वह हम यहाँ पर आके देखे अभी मैं बात करता हूं फोन पर तो बोलता हूँ मिस्त्री ऐसा है कि यहाँ पर जो आप कहरते हैं वो ऐसा है वही अच्छा है ऐसे ठीके तो नॉर्मल लाइफ सभी को चाहिए ठीके मतलब रुतबा सबको चाहिए लेकिन जो डिस्टिपलीन है उसको मेंटेन करने में बड़ा मुस्किल होता है बस यही कहना है मे बड़र में बड़ा आप करने में करने में पर दो एक चाहिए में पता हैँ पाहिए लेके वो को चाहिए